इंडिया की हिस्ट्री बहुत पुरानी है, कम से कम 2000 साल पुराने राजाओं के तो नाम हमें स्कूल में पढ़ाए जाते हैं। मगर अगर हम USA की हिस्ट्री देखें तो 400-500 साल से पहले की हिस्ट्री का कहीं कोई जिक्र नहीं करता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि 500 साल पहले जो लोग USA में रहते थे वो अब लगभग बचे ही नहीं है। मैं बात कर रहा हूँ native americans की, जिन्हें कॉमन टर्म्स में लोग red indians बोला करते थे। आज के वीडियो में हम जानेंगे कैसे America में रहने वाले native americans का पूरी तरह से सफाया हो गया एक पूरे कॉन्टिनेंट से और उन पर बस गए आकर यूरोपियंस और नाम दे दिया यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ America. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और तैयार हो जाइए। American continent पर ह्यूमन सिविलाइजेशन की स्टार्टिंग लगभग 17,000 साल पुरानी मानी जाती है। ऐसा माना जाता है कि ये जो आप मैप देख रहे हैं रशिया और अलास्का का, ये दोनों मैप आपस में जुड़े हुए थे और सेंट्रल और साउथ एशिया से early humans migrate होकर गए America में और नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका में जाके बस गए। इन अमेरिकन सिविलाइजेशंस की काफी छोटी छोटी ट्राइब्स यहाँ बसा करती थी जिन्हें बोला जाता था native americans. अब चलिए दोस्तों कई हजारों साल आगे चलते हैं। native americans अभी भी ट्राइबल तरीके से ही रह रहे थे और पूरे वर्ल्ड से वो एक तरह से कट ऑफ थे, उनका कहीं आना जाना नहीं था, कहीं ट्रेड रिलेशंस नहीं थे। इसीलिए मैक्सिमम वर्ल्ड को ये लगता ही नहीं था कि America कोई कॉन्टिनेंट है भी। यूरोप, एशिया और अफ्रीका एक तरह से कनेक्टेड थे क्योंकि इनके बीच में आपस में लैंड रूट से ट्रेड्स हुआ करते थे और सिल्क रोड जो यूरोप और एशिया को कनेक्ट करती थी वो काफी फेमस रूट था अर्ली टाइम्स का। और हमारा भारत जो सोने की चिड़िया के नाम से जाना जाता था, वहां आकर ट्रेड करने के लिए, पैसा कमाने के लिए पूरे के पूरे यूरोप और पूरे मिडल ईस्ट में काफी कॉम्पिटिशन रहता था और सिल्क रोड काफी फेमस थी ट्रेड के लिए। अब धीरे धीरे होने यह लगा कि जो ऑटोमन एम्पायर था, जो मिडिल ईस्ट को कंट्रोल करता था, वो सिल्क रोड को कैप्चर कर चुका था और ऑटोमन एम्पायर के बिखर जाने के बाद में सिल्क रोड के थ्रू यूरोपियंस का आना जाना काफी डिफिकल्ट हो गया था। इसलिए यूरोपियंस तलाशने लगे एक अल्टरनेट रूट समुद्र से इंडिया जाने के लिए। और इसी तरह थर्टींथ सेंचुरी में यूरोप में स्टार्ट हुई age of discovery. अलग अलग यूरोपियन नेशंस ने अपनी नेवी को काफी स्ट्रॉन्ग कर लिया था और उनकी नेवी समुद्र के एक्सप्लोरेशंस का काम करने लगी। दूर ओशियंस में बसे हुए आइलैंड्स को कैप्चर किया जाने लगा, ढूंढा जाने लगा और अल्टरनेट रूट्स तलाश किए जाने लगे ताकि ट्रेड किया जा सके, क्योंकि यूरोप की इकोनॉमी मैक्सिमम ट्रेड पे ही डिपेंडेंट थी। मगर सबकी प्रायोरिटी एक ही थी, सी रूट से इंडिया का पता लगाना। अब हालांकि क्रिश्चियनिटी ये मानती थी कि अर्थ फ्लैट है, मगर जो साइंटिफिक लोग थे, जो टेक्निकल लोग थे, उनका ये मानना था कि अर्थ राउंड है। और ऐसे ही एक बिलीवर थे christopher columbus, जिन्होंने सबसे पहले इंडिया का सी रूट खोजने की ठानी और उन्होंने ये सोचा कि मैं ईस्ट की तरफ ना जाकर वेस्ट की तरफ जाऊं, क्योंकि धरती तो गोल है और वेस्ट की तरफ जाऊंगा तो इंडिया जल्दी से मुझे मिल जाएगा। मगर किसी को यह नहीं पता था कि अगर वो वेस्ट की तरफ जाएंगे तो यूरोप और एशिया के बीच में एक और कॉन्टिनेंट आएगा जिसका नाम है America, क्योंकि America तब तक वर्ल्ड से पूरी तरह से कट ऑफ था। और इसी तरह christopher columbus ने वेस्ट की तरफ जर्नी स्टार्ट की इंडिया को खोजने के लिए, पर वो पहुंच गए नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका के बीच में सिचुएटेड कैरिबियन आइलैंड्स में। और इन कैरिबियन आइलैंड्स को उन्होंने समझा कि ये इंडिया के आइलैंड्स हैं, इसीलिए उन आइलैंड्स का नाम आज भी वेस्ट इंडीज जाना जाता है। इस बात का खुलासा तब हुआ जब उनके पांच साल बाद में वास्को डी गामा ने अपनी जर्नी स्टार्ट की और अफ्रीका को घूम कर होते हुए वो इंडिया के कैलिकट पोर्ट पे आए और फाइनली उन्होंने इंडिया का सी रूट डिस्कवर किया। तब ये माना गया कि christopher columbus ने गलत इंडिया डिस्कवर किया था और वो इंडिया नहीं America है। मगर क्या फर्क पड़ता है इंडिया हो या America, यूरोपियंस को चाहिए थी नई ज़मीन, नई जगह कैप्चर करने के लिए। और उस समय यूरोप में वैसे ही age of discovery चल रही थी। और इस age of discovery के अंदर यूरोपियंस ये भी मानते थे कि हम पूरे वर्ल्ड में सुपीरियर रेस हैं और जो नई डिस्कवर्ड जगह हैं, जो ट्राइबल नेशंस हैं, वो पूरी तरह से अनसिविलाइज्ड हैं। और हमें उनको एक्सप्लोर करके उनको सिविलाइज करने का काम करना चाहिए और उन पर एक एहसान करना चाहिए। तो ऐसा ही एहसान करने के लिए बड़ी भारी मात्रा में यूरोपियंस चले गए America और वहाँ पर बसा लिए अपने अपने कॉलोनीज। अब जब यूरोपियंस America पहुंचे तो अपने साथ नई टेक्नोलॉजी, नई पॉलिसीज, नई इंडस्ट्रीज के साथ में एक और चीज़ लेके आए, नई नई बीमारियां। ऐसी बीमारियां जो native americans के लिए काफ़ी घातक थी, क्योंकि उनके अंदर इनके लिए कोई इम्यूनिटी पावर नहीं थी। और इनमें दो सबसे इंपॉर्टेंट बीमारियां थी, measles और chicken pox. दोस्तों, यूरोपियंस का ये कहना है कि native americans के पूरे के पूरे सफाई के लिए measles और chicken pox से जिम्मेदार हैं, जो कि वो अपने साथ लेकर आए थे और उनमें बुरी तरह से फैल गई। एक समय पर लगभग डेढ़ करोड़ native americans, या फिर जिन्हें यूरोपियंस red indians बोला करते थे, क्योंकि Columbus ने इंडिया नाम दे दिया था America को गलती से और तब से उनका नाम red indians पड़ गया था। red indians के पूरे सफाई के लिए जिम्मेदार थी ये दो बीमारियां। एक समय पर जो डेढ़ करोड़ native americans थे वो लगभग ढाई लाख बच गए थे 1890 के आसपास। यूरोपियन नेशंस ने America को जिस तरह से कॉलोनाइज किया और इंडिया को जिस तरह से कॉलोनाइज किया, उन दोनों में काफी फर्क है दोस्तों। America को जब यूरोपियंस ने कॉलोनाइज किया तो वहां पर वहां के लोगों का पूरी तरह से सफाया हो गया और उसके बाद में जो कॉलोनीज बनी वो यूरोपियन नेशंस की खुद की थी और उन यूरोपियन नेशन कॉलोनीज ने अपनी क्वीन यानी कि इंग्लैंड के क्वीन से इंडिपेंडेंस लेके खुद को इंडिपेंडेंट घोषित किया और जो लोग इंडिपेंडेंस लेने वाले थे वो खुद यूरोपियंस थे। मगर दूसरी तरफ अगर हम इंडिया के इंडिपेंडेंस की बात करें तो इंडिया के ऊपर यूरोपियन नेशंस का राज था और इंडियन नेटिव लोगों ने यूरोपियन नेशंस से इंडिपेंडेंस हासिल की। तो दोनों इंडिपेंडेंसेस में रात दिन का अंतर है। इंडिया के लोगों को इंडिपेंडेंस मिली और वो पूरी तरह से डेवलप कर पाए और native americans जिन्होंने इंडिपेंडेंस तो खोई खोई साथ में अपनी जान भी गंवा दी। क्योंकि हालांकि यूरोपियंस ये क्लेम करते हैं कि native americans के सफाई का कारण था measles और chicken pox, मगर कुछ हिस्टोरियंस का ये मानना है कि ये बीमारियां जानबूझ के भी फैलाई गई थी कई जगह कई जगह उन्हें इन्फेक्टेड कपड़े बांटे गए थे, इन्फेक्टेड खाने का सामान दिया गया था ताकि उनका खात्मा अपने आप हो जाए और यूरोपियंस को एक बड़ी टेरिटरी मिल जाए कब्जा करने के लिए, इंडस्ट्रीज लगाने के लिए। मगर इसके बावजूद कई जगह पर native americans आज भी जिंदा है, प्रॉस्पर कर रहे हैं एक इंडिपेंडेंट यूनाइटेड स्टेट्स में। लगभग पाँच सौ चौहत्तर ट्राइब्स करंटली USA में हैं जो native americans मानती हैं खुद को और खुद के ओरिजिन्स को ट्रेस करती हैं हजारों साल पहले। कुछ हवाई में हैं, कुछ USA के अलग अलग स्टेट्स में हैं और कुछ फेमस पर्सनैलिटीज भी हैं जो खुद को native americans बताते हैं, जिनमें सबसे फेमस हैं एक्वामैन के हीरो जेसन मोमोआ। इसके अलावा कुछ फेमस सिंगर जैसे कि प्रिंसेस नोकिया, एंथनी कीडिस जैसे लोग हैं जो खुद को native americans बताते हैं। अब हालांकि native americans का खात्मा यूरोपियंस ने किया था, मगर इन native americans को USA से कोई बैर नहीं है, कोई शिकवा नहीं है। उसी तरह जिस तरह से जापान को USA से कोई शिकवा नहीं है, जबकि USA ने जापान पर दो Nuclear Attacks किए थे। पता है क्यों जापान और USA अच्छे दोस्त हैं? जानने के लिए ये वीडियो देखिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।